तो सार्व केंदे ने नित चुगली करे अनहोंदी पराई मुह कड़ न सके उस दा काला भया केंदे ने अपने मुख़ दे विच्चों ए चुगली ए निंदा उकड़ दा नहीं फिर लोग सारे दे सारे उसनों केंदे ने ता चुगल खोदे तो इस नो मूर लगी है के दा मुख़डा काला होगी है उस दा मुख़डा काला होगी है और ऐसा मनुख रबी दरगाविच के में पहुँचेगा के में पहुँचेगा क्योंकि यह जो शरीर है सड़ा यह दर्ती है और इस दर्ती दे विच जिड़ा बीज बीजना है वो करम दा बीज बीजना है करम दर्ती शरीर करम बीज है शरीर धर्ती है के इनने अजो के समय दे विच क्योंकि हर एक युगदा अपना अपना धर्म सी जुगो जुग आपो आपना धर्म है क्योंकि किसे वेले लोक जग करदे सी किसे वेले तप करदे सी हवन करदे सी अश्वमेग यग करदे सी बली देंदे सी अपना अपना युग सी अपना अपना वक्त सी लेकिन जिड़ा कल जुग्दा युग है समा है कल तुम्रा कलेश ऐसा वक्त जिथे कलेश ही कलेश है एक होर गल में सपष्ट कर दमा जिदरे एना समझ लेना कि जो सत जुग्दा समा सी उस वेले धर्ती कोई होर सी, सूरज कोई होर सी, जंदर्मा कोई होर सी और खलकत कुछ होर सी नई, सड़े वर्गे ही इनसान सी एही दर्ती सी, एही सूरज, एही जंदर्मा, सब कुछ एही सी और खलकत विशे तरह दी सी पर लोकां दे ख्यालात, लोकां दे जड़े विचारों दे सन बस उना विच फरक सी सत्युग देविच मनुख देविचार सचे हों देविच है मनुख संतोखी होया कर देविच है सत्युग है और कल्युग देविच मनुख कूड बोलदा है जूट बोलदा है कल्युग रत अगन का कूड अगेरत वाहा सतजुग रत संतोख का तरम अगेर थवा बस इतने जीगल है जे अज भी आप जी दे कोल संतोख है आप जी सतजुगी हो जे अज आप जी दे कोल जूट है गुस्ता की माफ क्रोध है आप जी कल जुगी हो और आप जी खुदनों ही पुछो के दिने विच कितनी वार आप जी सतजुगी बन जान दे हो दिने विच कितनी दफ़ा तुसी कल जुगी बन जान दे हो ए खुदनों पुछो जेदों अभी क्रोध आगया कल जुगी हो गए जेदों अभी संतोख आगया सतजुगी हो गए सतजुगी तो धनुगुरु रामदा सहीब दे बोलगन कि करम धरती शरीर कल जुग विच जेहा को बीजे तेहा को खाए कल जुग दे विच खेंदेने ये शरीर धरती है करम भी जान और आप जी ने जेना भी बीज बीजी आए वो बीज अंकुरित होएगा अंकुरित होएगा वो दारन देता हुआ और ते मैं इस्तनाज कराँ कि किसे दासी धन चुरा के लिए तो एक करम हो गया और ए जो करम से आप जी ए साड़े शरीर रुपी धरती विच एक करम रुपी बीज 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 या गया और ए जो धन है एक किते खर्च करोगे आप जी जा पुत्रा नू दबोगे बेटी नू दबोगे पतनी नू दबोगे जा खुद खाओगे खुण ओ जो धन से उपतनी ने भी खादा है पुत्र ने भी खादा है बेटी ने भी खादा है लेकिन ओ बीज जेड़ा बीज बीज या गया ओ आप जी दे शरीर विच बीज बीज या गया उदा भुगतान आभजीन भुगतन हबेगा ओस फल्दा नए पतने हिसेदार हबेगी उस फल्दा नही पड़ोसी हबेगा नही जो तुस्य कीता तुस्य भुगोगे और नगुस्ता की माफ मैं इस तना अरज करा फिर इस मनुख़िन तुस्य की आख़ोते स्याना खोगे जा मूरका खोगे के कुना करके परपंच करके परधन ल्यावें सुतदारा पे आन लुटावें मन मेरे भूले कपट न कीजे अंत निवेरा तेरे जी पे लेजे भूगणा तो तेनुप एगा लेकिन फिर भी मनों खुश हो के करम बीजदा है पत्नी खुश होएगी दो पैसे दमाँगा पत्तर खुश होएगा दो पैसे दमाँगा पर इसनुप काण दसे जो सजा तुम भूगेंगा तेनुप भूगनी पैगे सजा जेहा को बीजे तेहा को खाई खाणा पैगा जदो खाणा पैगा आप जी नुँ ही ते आप जी अपने घर बचिया नुँ कह दें देओ खाणा चंगा बनाओ खाणा तासी है कपड़े चंगे लियाओ पढ़ना तासी है गड़ी अच्छी लईए बैठना तासी है ते फिर कर्म क्यों नहीं चंगे कर दे कि भूगने भी सानुई है क्योंकि कर्म ते बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पहेंदा है कि मेरे वल्लों कीता हुए कर्म किसे नों नुक्सान ता नहीं दे रही है तो सहिब केंदे ने गलां उपर तपावस ना होई विश्खाधी तत काल मर जाए यह पंक्ति की केंदी है गलां उपर तपावस ना होई तपावस केंदे ने फैसला न्या पसे कई वार कह देने है कि गलां देनाल गल नहीं बनेंगी तो कि कुछ लोग ऐसे हों देने जिड़े गलां करन दे विच बड़े माहिर हों देने बड़े माहिर हों देने ऐसे हैं गलां कर देने बातन ही अश्मान गिरा में कुशल हों देने गलां करन दे विच केवें औन हाथ विच जहर होवे खाओगे नहीं मौत नहीं होएगे हाथ विच अमर्त होवे औन पीओगे नहीं अमर्त तत्व प्रापत नहीं होएगा हाथ विच प्या होवे साहिब केंदेने करमें अमर्त आन निसारियो खिसर गयो भूम पर डारियो मैं ही लद्धी होई सी लोब विच मोह विच स्वाद विच एक छोटा जया उधारन मैंनों चेते आगे इसनों समझे न इस जो पूरा अस्तित्व है इसनों तो सी समझे लवो परमात्मा दा घर है पूरा अस्तित्व और एदे दो दर्वाजे हैं दो दर्वाजे कोई उस दर्वाजे तो जा रही है कोई इस दर्वाजे तो जा रही है वो दो दर्वाजे केडे हन एक दर्वाजा प्रेम दा दोजा दरवाजा ध्यान धा कोई ध्यान करकर के रब तक पहुंच रहा है कोई प्रेम करकर के रब तक पहुंच रहा है प्रेम करकर के जिटा मनुख रब नू प्रेम करदा है और रब दी बनाई होई मखलूक नू भी प्रेम करदा है रबदी बनाई होई सरिष्टी नो भी प्रेम करदा है कि मेरे मालक दे हत लगे हो इने है जे रुख बिर्ख बने हन मेरे मालक दे हत लगे है जे दर्या बने हन मेरे मालक दे हत लगे है जे परबत बने हन मेरे मालक दे हत लगे है ते फिर ओ समस्त नो प्यार करता है, प्रेम करता है और कोई द्यान करकर के जा रहा है द्यान किस नो कर देने जिदो आप जी सिम्रन कर दे हो ते कई बार कह देने मैं द्यान ते बैठा सी द्यान किस नो कर देने तो कई दफ़ा मैं अर्द कीती है कि ध्यान उसनों के देने कि जित्थे विचारां दा ट्रेफिक खत्म हो जान दा है कोई भी विचार नहीं है शून नहीं बस बैठा है बैठा है लोग करन कि की करदा पिया है की सोचदा पिया है कुछ सोचना ही ता नहीं है यह तो ध्यान है शुने कोई विचार नहीं आदान प्रदान नहीं और जे किदर आप जी ने करना गयाने जी विचार तां चल देने सीखी करिए विचार तां आंदेने सीखी करिए विचार आंदेने लेरां बन दी आने लेकिन तुसी उना लेरां दे नाल उना विचारान दे नाल तादाद में पैदाना करो उना दे नाल समद ना बढ़ाओ विचार आरिया आन दो विचार जारे ने जान दो पर तुसी आप न जुड़ो दे नाल तुसी बैठ जा विल्कुल शानतों के ए द्यान है पर मात्मा दे दर ते पहुंचे अब जी दे सामने रखा केंदे ने इतनी दौलत इतनी जगीर टेगोर दे पिता दे कोल सी के उस जमीन ते कितने ही शहर वसा सक दे सी फिर किसे थांते जील बनी होई है किसे थांते सरोवर बनिया होया है और किसे थां थे बहुत सुन्दर खूब सूरत नदी बेह रही है ये टेगोर दे पितादी जगीर से तो एक रात टेगोर नदी दे किनारे बैठा होया एक शास्तर पढ़ रहा से ये शास्तर दा नाम सी सौंदर ये शास्तर और पच्छम देख विचारक ने ये किताब लिखी है सौंदरिय शास्तर ओकेंदा सी उस किताब देज़े बोलने वह आप जीदे में सामने रखा ओकेंदा सी तुसी सत्य दी खोज विच ना नकलो तुसी सौंदरिय ते पैरादवो सुंदरता ते पैरादवो क्यों? क्योंकि जदु तुसी सौंदरता ते पैरादवोगे तो सत्य अपने आप ही जुड़ जाएगा क्योंकि जो सत्य है वो सुंदरम है, जो सुंदरम है, जो शीवम है, जो शीवम है वो सुंदरम है ये तिन शब्दने एक पकड़ लो सत्यम, शिवम, सुन्द्रम, शिवम केंदेने जोत नू जो जोत है वो सत्यम है, जो जोत है वो सुन्द्रम है, जो सुन्द्रम है वो शिवम है जोत है और आपजी ने शुरुवात कीती ये सुन्दर था तो, मैं कपड़े बहुत सोने पाउने ने मैं अपने मुखडे नू सजाना है, सुन्दर बनाना है, मैं अपने वाला नू समारना है, सुन्दर था फिर आपजी ने सुन्दरता दे प्रती इतना प्रेम कीता फिर आपजी कहने दे हुँ मैं विचार भी सुने रखने ने सुन्दरता तों कम शुरू होया आपजी कदे टेगोर दी तस्वीर देखो बुजुर्गी दिविच भी आप जीने दाड़ा परिकाश कीता हुई है वाल रखे उने सुन्दरता जिड़ी गल में करन जा रहे हैं सी वो कहनदा अधी रात गुजर गई सौंद्री शास्तर पढ़ दियां पढ़ दिया और अखेरी विच में दीवा बुजाया और विश्राम करन वाक्ते में लेट गया क्योंकि उत्य छोटा जिया कमरा बढ़े हो यसी तो जिवें ही में दीवा बुजाया मैं अद्भुत नजारा देखिया खिड़की दे विच्चों चंद्रमा दी चांदनी उस कमरे विच आ रही है तो मेरे मने विच की ख्याला आया जदों तक दीवा जगदा पे आ सी उदों तक चंद्रमा दी चांदनी अंदर नहीं आ रही सी दीवा बुजिया चंद्रमा दी चांदनी अंदर आ गई तो टैगोर कहनदा है कि जदों तक अंकार्दा दीवा जगदा रहेगा उदों तक निरंकार्दी चांदनी अंदर नहीं आएगी जदों तक अंकार्दा दीवा जगदा रहेगा इसनों बुझा दो अंकार्दा दीवा बुझा दो क्यों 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 सूरज चड़दा है असी दर्वाजा बंद कीता हुए है खिड़की बंद कीती हुए है तो किदर ऐसा नहीं होंदा कि सूरज दिया किरना दरवाजे ते आके और देखते ने बुवा तबंद पिया सी होन वापस ही चले चली है किरना वापस नहीं जान दिया उत्त ही रेंदिया ने ते जिवे ही आप जीने बुवा खोलिया ते फिर की प्राथना करन दी लोड पेंदी किरनानों के होन तुसे आओ कोई अरदास करनी पेंदी किरना नो कि तुसी आओ वेलकम नहीं बुवा खोलिया किरना आ गया ऐ पुर्खा तु भी अपने दिलदा दर्वाजा खोल पर मातमा तो खड़ा यो थे दर्वाजा तो खोल दर्वाजा खो पर एक कल मैं कह दमा ये जो दर्वाजा है एक किस्ता बढ़े होया है गुरु साहिब जी नो पुछो गुरु साहिब कहने ने काम किवाडी दुख सुख दर्वाजा इसनो थोड़ा जिया बरीक बुद्धी नाल समझेना त्यांग दे नाल सुनना कोई भी दर्वाजा होएगा ओदा पहलना किवाड होंदा है जिसनो आप जी चौखट कहनदे हो अरभी भाशा विच उसनो किवाड कहनदे है अरभी पर्सियंद विच किवाड कहनदे है मसल्मान लोग चौखट नहीं कहनदे किवाड कहनदे किवार्ड बहुत मजबूत होंदा है फिर दो तख्ते होंदेने जिनानों असी दर्वाजा केंदे है दो पल दे वो वक्री गल्ले अजो के समय विच चारवी बना देने ते छेवी बना देने पर परतन समय दे विच दो होंदे सी होर पिछी जाईए एक कोई उन्दा सी सड़े अंदर जिड़ा एक दर्वाजा है और किवार्ड है बहुत मजबूत किवार्ड है बहुत मजबूत तख्ते अन जे खोल सकते हो खोलो तो जो किवार्ड है ओ किस्दा है किवार्ड खोलना है इसनों बंद नहीं करना, इसनों खोलना है मैंने छोटी जी अजिका लियाद आई किसे पोस्ट आफिस विच किसे चोर ने चोरी करने सी बॉक्स बेयासी अलमारी पैसी अलमारी विच पैसे रखे वो इसी बहुत सारे ते ओ अपने घरतों कटर, गैस, सिलेंडर वगरा ले गया कि मैं इस अलमारी नों कटना है वेल्डिंग दी मशीन ले गया कहने ने बहुत कोशिश करन तो बाद भी अलमारी टुटी नहीं जिड़ा कटर ले गया सी उदे नाल भी अलमारी नहीं कुली गुसे विचे आके उसने सारी अलमारी वेल्डिंग कर दे ती कि मैं नहीं कट पाया ते और उन कोई भी नहीं कटेगा पैसे सारी दी सारी अलमारी वेल्डिंग करके आ गया इत्य दरवाजा खूलना है, वेल्डिंग नहीं करना आसी होर बेल्डिंग करी जा रहे हैं लोब करके, क्रोध करके, इर्खा करके होर बेल्डिंग करी जा रहे हैं नहीं, खोलो इसनों काम किवाड़ी यह जो कामना है एक किवाड़ है पुतर सुख देगा पिता सुख देगा पतनी सुख देगी मित्तर सुख देगा एक कामना है वो हम से सुख चाहते हैं हम उन से सुख चाहते हैं और जिदों सुख नहीं मिलिया आके केंदे ने गयाने जी अरदास कुरो पुत्तर विगड गया है पती विगड गया है पतनी सुख नहीं दें दी अरदास कुरो तो काम नहीं क्यों रखी नहीं रखने चाहिए दीगा हाँ पुतर तेनो सतकार दवे गुरू दा तनवाद कर पिता तेनो सुख दवे पिता दा सतकार अदब कर मां तेनो सुख दवे मांनो मता ठेक कि ऐ प्रबू तुं रहमत कीती है आप तो मादे रूप इच मेरे कोल बैठा हुए है तो एक किवार्ड कामना दा किवार्ड कामना नो बंद कर दो दुख सुख दरवाजा एदो पल ले हैं कुछ नहीं मिलिया दुख हो या कुछ मिल गया सुख हो गया एक संद कहनदा सी किसे ने भी मैंनो दुख नहीं दिता क्योंकि मैं किसे तो सुख पान दी उमीदी नहीं रखी मैंनो दुख कौन देगा हैसी मैसूस कर देगा मैंनो बड़ा दुख हो या पुतर ने गल नहीं सुनी दुख हो या मितर ने गल नहीं सुनी मैंनों बड़ा दुख होया मैं फलाने दे घर गया मैंनों चाय भी नहीं पूछी मैंनों बड़ा दुख होया कहने देने तुम कामने क्यों रख दाएं एक दुख और सुख दे दो पलडे एक कामना दे नाल ही टंगे होए इने एक कामना दे नाल ये कामना छड़ी सुख भी चला गया दुख भी चला गया फिर अनन्द आएगा फिर गुरू दे दर ते पहुंचाओगे घर ते पहुंचाओगे मैं अर्ज करडिया सी गलां करन दे नाल ही गल नहीं बनेगी केवल ते केवल कथा सुनन दे नाल ही गल नहीं बनेगी बहुत चंगी गल है क्योंकि मैंनो मुका मिलदा है थाँ थाँ ते जानदा कथा करनदा पर मैंनो बहुत खुशी होंदी है कि आपजी जिस ढंग नाल सुनदे हो जिस त्यां दे नाल सुनदे हो जितने प्रेम दे नाल सुनदे हो बहुत खुशी होंदी है आप जी बहुत प्रेमनाल सुनदी है इननों कहन देने कि ए वाके ही श्रावक खन श्रावक कहन देने सुनन वाले श्रोते सुनन वाले साधक तुरन वाले तो आप जी श्रावक भी हो आप जी साधक भी हो अप जी श्रोते भी हो, अप जी सादक भी हो, सुन के चलना तो साइब केंदे ने कथा सुन के, गुरु दे बोल सुन के, फिर मन ले, मन के फिर भाव रख सुनियां, मनियां, मन कीता भाव, अंतरगत तीरत मल नाओं पर जी किदे केवल ते केवल सुन दे गए, पर तुरे नहीं है तो साइब केंदे ने तेरे हथां ते जैर पिया हुए है, गबराना ना, तेरी मौत नहीं होगेगी क्योंकि हथां ते तपिया है और तेरे हथां ते अमर्त पिया है बहुता खुशना होना तेनों जिन्दगी नहीं मिलेगी क्यों? क्योंकि हथां ती तह पिया है जदों तक अमली जीवन नहीं होएगा गल नहीं बनेगी गलां उपर तपावस न होई विस खाधी तत काल मर जाए बाई वेखो न्याओ सच करते का जेहा कोई करे तेहा कोई पाए जेड़ा करेगा वो भुगतेगा दूजा तीजा चोथा पंजबा नहीं भुगतेगा जेड़ा करेगा वो यह भुगतेगा और दनुगुरु ग्रण साब ने बोल की केंदने एह कर करे सो एह कर पाए कोई ना पकड़ी है किसे था है किदर ऐसा तर नहीं होंदा कि गुना मैं कीते फड़े तुसी गए गुना तुसी कीते ते मैं फड़े आ गया ऐसा नहीं होंदा नहीं होंदा यह जिड़ा कोई करदा है यह ओही भूगदा है जननानक कों सब सोजी पाई हर दर्कियां बातां आख सुनाए मैंनों समझ आ गई ते निरंकार ने मेरे ते रहमत की ती ते मैं इलाही मजलिस विच आके बैठ गया और गुरू दे बॉल सुने में मैं गुरू दे कथा सुनी गुरू दा उबदेश सुनिया लोग सुखिये पर लोग सुहेले नानक हर प्रभू आपे मेले पुलांच कांदी खिमा वाही गुरू जी का खलसा वाही गुरू जी की फते